हेलो पीपल, ये क्वेश्चन है gate 1990 के एग्जाम में से, यानी कि ऑलमोस्ट 30 साल पुराना, बट काफी अच्छा क्वेश्चन है और आपको ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए। Let's first read the statement. For the synchronous counter shown in figure, write the truth table of Q0, Q1 and Q2 after each pulse, starting from Q0 is equal to Q1 is equal to Q2 is equal to 0, and determine the counting sequence and also the modulus of counter. Okay, तो आप देख सकते हो जो काउंटर क्वेश्चन में गिवन है वो मैंने यहाँ पे बना रखा है। इसमें तीनों के तीनों फ्लिप फ्लॉप्स हैं जेके फ्लिप फ्लॉप्स, और जेके फ्लिप फ्लॉप का फंक्शन टेबल भी मैंने आपके लिए यहाँ पे बना रखा है। Let's start from here. इस फ्लिप फ्लॉप को एनालाइज करो, आपको पता चलेगा जब भी यहाँ पे और गेट की आउटपुट है जीरो तो जेके की वैल्यूज होंगी जीरो एंड वन, और जब भी और गेट की आउटपुट है वन उस केस में जेके की वैल्यू होगी वन एंड वन। तो सबसे पहले ढूंढते हैं कि और गेट की आउटपुट जीरो कब है और वन कब है। हम और परफॉर्म करवा रहे हैं Q2 और Q1 में। ये रहे Q2 और Q1, तो इनका और यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे वन होगा, जीरो जीरो पे और जीरो आएगा। ओके, और फिर इन तीनों जगह पे भी और वन होगा। Now you can see जब भी और वन है जेके की वैल्यूज हैं वन वन, वन वन पे जेके अपनी आउटपुट को इन्वर्ट करता है, यानी कि जो भी करंट आउटपुट है अगली आउटपुट उसका कॉम्प्लीमेंट होगी। अब आप देख सकते हो करंट आउटपुट यानी कि Q नॉट, तो यहां पे Q नॉट है जीरो, यानी कि नेक्स्ट आउटपुट इसका कॉम्प्लीमेंट होगी, यहां पे भी और यहां पे भी। सिमिलरली यहां पे करंट आउटपुट है वन, तो नेक्स्ट आउटपुट इसका कॉम्प्लीमेंट होगी। ओके, बिकॉज जब भी जेके की वैल्यूज वन वन है तो नेक्स्ट आउटपुट करंट आउटपुट का कॉम्प्लीमेंट है, दैट मींस इन्वर्ट स्टेट। अब देखते हैं जब इस और गेट की आउटपुट जीरो आ रही है, जीरो वन पे जो जेके की आउटपुट होती है वो हमेशा ही जीरो होगी, इररिस्पेक्टिव की करंट आउटपुट क्या है। देखो हमेशा ही जीरो आएगा। ओके, तो यहां पे भी आउटपुट जीरो है यानी कि जीरो वन, और यहां पे भी आउटपुट जीरो है यानी कि जीरो वन। ओके, जीरो वन में रीसेट यानी कि आउटपुट जीरो आएगी। अब एनालाइज करो इस फ्लिप फ्लॉप को। देखो K में कनेक्टेड है Q नॉट का कॉम्प्लीमेंट और J में कनेक्टेड है Q2, तो यहां पे मैं पहले J और K की वैल्यूज लिखता हूं। You can see JK की वैल्यूज मैंने नोट कर ली हैं। J में एज इट इज कनेक्टेड है Q2, तो Q2 वाला पूरा कॉलम J में कॉपी कर दिया गया है, और K में कनेक्टेड है Q नॉट का कॉम्प्लीमेंट, तो Q नॉट है जीरो, उसका कॉम्प्लीमेंट वन, फिर जीरो का वन, जीरो का वन, जीरो का वन, वन का complement zero and so on. Okay, यानी कि इसके लिए हमें जेके की वैल्यूज पता है, अब सिर्फ आउटपुट लिखनी है।
तो जब JK है जीरो वन यानी कि रीसेट, रीसेट में आउटपुट जीरो आएगी, तो यहां पे जीरो आ गया। ओके, और आप देख सकते हो जीरो वन कहां पे है, यहां पर, तो यहां पर भी आउटपुट आ गई जीरो। ओके, अब देखो वन वन पे क्या होगा। वन वन पे हम इन्वर्ट करते हैं, यानी कि जो भी प्रीवियस आउटपुट थी या करंट आउटपुट थी उसका इनवर्स नेक्स्ट आउटपुट आएगी। तो करंट आउटपुट है जीरो, इसका इनवर्स आया वन। ओके, और यहां पे भी वन वन है, और करंट आउटपुट या प्रेजेंट आउटपुट है वन, इसका इनवर्स आएगा जीरो, यानी कि क्लॉक देने के बाद जो नेक्स्ट आउटपुट होगी वो होगी जीरो। तो नेक्स्ट है जीरो जीरो, जीरो जीरो पे जेके की जो करंट आउटपुट है वही नेक्स्ट आउटपुट होगी, यानी कि Q N plus one Q N ही होगा। मीन्स जब जेके जीरो जीरो है और आपने क्लॉक दिया तो आउटपुट पे कोई इफेक्ट नहीं होगा। यहां पे आउटपुट जीरो थी, वैसे का वैसे ही कॉपी कर दो क्योंकि आउटपुट पे कोई इफेक्ट नहीं होगा when J K are zero zero. यहां पे भी one as it is copy हो जाएगा। ओके, अब बचा केस वन जीरो का। वन जीरो के केस में आउटपुट हमेशा ही वन होती है, यानी कि यहां पर और यहां पर दोनों जगह आउटपुट आएगी वन। ओके, तो हमने Q1 का कॉलम भी फिल कर लिया है। Now let's go for Q2। Q2 ये रहा, इसके लिए K की वैल्यू तो हमेशा ही वन है। ओके, तो यहां पे हर जगह वन लिख दो। Now let us see J की वैल्यूज क्या होंगी। आप देख सकते हो J है and of Q1 bar comma Q naught bar, J is equal to Q1 bar and Q naught bar. अब आप चाहो तो इसे एज इट इज सॉल्व करके J की वैल्यूज निकाल सकते हो, और ऐसा भी किया जा सकता है कि इसे आप लिख लो Q1 nor Q naught. Okay, इस एक्सप्रेशन की जगह अगर आप नॉर सॉल्व करोगे तो वो इजी रहेगा। देखो नॉर के लिए सबसे पहले और ढूंढ लो Q1 और Q naught का, तो Q1 और Q naught का और यहां पे वन होगा, यहां पे भी वन होगा, यहां पे, यहां पे, रादर इन सभी जगह पे वन होगा। अब अगर और वन है तो नॉर जीरो होगा। ओके, यानी कि यहां पे जीरो आएगा। इन दोनों जगह पे और जीरो है तो नॉर वन होगा। तो हमने J ढूंढ लिया, यानी कि nor of Q1 and Q naught. अब हमारे पास दोनों J और K की वैल्यूज आ चुकी हैं।
हमने बस Q2 ढूंढना है कि Q2 आउटपुट क्या है। तो आप देखो, जब JK की वैल्यूज हैं वन वन, उस केस में जो Q2 की करंट वैल्यू है वही इन्वर्ट होके नेक्स्ट आउटपुट आ जाएगी। तो Q2 की करंट वैल्यू है जीरो, यहां पे वन आ जाएगा। जब भी आप क्लॉक दोगे ये जीरो वन में कन्वर्ट हो जाएगी। यहां पे भी ऐसा ही होगा, वन जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट आप देखो, इसे एनालाइज करते हैं इस केस को, यानी कि जीरो वन को। जीरो वन के केस में आपको पता है आउटपुट जीरो आती है, तो यहां पे भी जीरो, यहां पे भी जीरो, रादर इन सभी जगह पे जीरो ही आएगी क्योंकि सभी जगह जेके की वैल्यू है जीरो वन। ओके, तो टेबल फिल हो चुका है। अब ढूंढते हैं काउंटिंग सीक्वेंस क्या है। देखो, जीरो से शुरू किया तो वन पे गए, वन से थ्री पे गए, सॉरी सिक्स पे गए, let me write it. Zero से वन पे गए, वन से सिक्स, वन वन जीरो यानी कि सिक्स पे गए, फिर वन वन जीरो। इस स्टेज पे अगर आप हो और आपने एक क्लॉक दी तो आप जाओगे टू पे। ओके, फिर टू पे अगर आप हो और एक और क्लॉक दी तो आप चले गए फोर पे। अब अगर फोर पे आपने एक और क्लॉक सिग्नल दिया, ये रहा फोर, फोर पे क्लॉक सिग्नल दिया तो वापस जीरो पे आ गए। ओके, यानी कि ऐसे। अब यहां पे बच गया थ्री, सेवन और फाइव। थ्री पे देखो क्या हो रहा है, थ्री पे अगर आपने क्लॉक दी तो फोर पे जा रहे हो, यानी कि ऐसे। सेवन पे देखो, सेवन से आप जा रहे हो टू पे और फाइव से भी जा रहे हो टू पे, तो सेवन से गए टू पे, फाइव से भी गए टू पे। Okay, this is the counting sequence for given flip flop. तो क्वेश्चन में आपसे काउंटिंग सीक्वेंस पूछी थी, वो ये रही, और पूछा था कि काउंटर की मॉड वैल्यू क्या है। अगर हम जीरो से शुरू कर रहे हैं तो देखो, जब भी हम जीरो से शुरू कर रहे हैं हम इन पांचों स्टेट्स में लूप करे जाएंगे। जीरो अगली स्टेट वन, फिर सिक्स, फिर टू, फिर फोर, दोबारा zero, one, six and so on. Okay, आपने जितनी मर्जी बारी लगातार क्लॉक सिग्नल प्रोवाइड किया, हम इस लूप के बाहर नहीं जा सकते, यानी कि मॉड वैल्यू है फाइव, क्योंकि इस लूप में पांच स्टेट्स हैं। तो आपका आंसर है मॉड फाइव या ओनली फाइव। काउंटर की मॉड वैल्यू पांच आई।